Hello guys, Mansukh Hiren murder case और साथ में ही एंटीलिया केस की छानबीन कर रही एजेंसी एनआईए की तरफ से एक बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि मनसुख हिरेन मर्डर केस और एंटीलिया केस में sachin vaze पहले ही तलोजा जेल में पहुंच चुका है, वो जो है जुडिशियल कस्टडी में इस टाइम है। लेकिन उसके साथ में ही आज उसका जो राइट हैंड, मतलब कि जो रियाज काजी था, जो उसका काफ़ी ज़्यादा क्लोज फ्रेंड था, जिसने सारे एविडेंस डिलीट किए थे, वो भी जो है तलोजा जेल में शिफ्ट कर दिया गया, मतलब उसको भी जेल में भेज दिया गया। लेकिन सबसे बड़ी बात, स्टार्टिंग से ही जो बोला जा रहा था कि ये जो मास्टरमाइंड जो है, जो पॉलिटिशियन थे, इसमें जो एक मास्टरमाइंड था वो एक बड़ा पॉलिटिशियन है और वो शिवसेना या एनसीपी का बड़ा नेता हो सकता है। लेकिन अगर आपने देखा होगा तो जितने भी लोग अभी तक अरेस्ट हुए हैं वो सारे के सारे ये जो है शिवसेना के काफ़ी ज़्यादा क्लोज हैं, या तो वो शिवसेना के नेता हैं या उनके साथ में उनका बहुत ही गहरा रिश्ता है। लेकिन जब बात की जाए कि उन्होंने जब वो उनको कस्टडी में लिया गया तो वो सिर्फ और सिर्फ एनसीपी के नेताओं का नाम ले रहे थे। मतलब कि चाहे वो parambir singh की हम बात करें, चाहे प्रदीप शर्मा की बात करें और चाहे हम sachin vaze की बात करें, सब ने जो नाम खुलासे किए हैं वो सिर्फ और सिर्फ एनसीपी के नेताओं के बारे में काफ़ी बड़े-बड़े खुलासे किए हैं। लेकिन जब बात की जाए शिवसेना की तो उनके बारे में कोई नहीं बोला है। तो अभी जो एक बड़ी अपडेट आई sachin vaze को लेकर, जिसमें बताया गया कि जो शिवसेना के एक बड़े नेता हैं प्रदीप शर्मा, प्रदीप शर्मा ने जेलेटिन स्टिक, मतलब जितनी भी जेलेटिन स्टिक थी वो सारी की सारी प्रदीप शर्मा ने ही sachin vaze को दी थी। मतलब sachin vaze ने ये जो पूरा कांड किया था वो प्रदीप शर्मा के कहने पर किया था। लेकिन सबसे बड़ी बात कि ये जो प्रदीप शर्मा है ये शिवसेना का बहुत बड़ा नेता है और खास और साथ में ही ये जो है एक पुलिस इंस्पेक्टर भी रह चुका है, मतलब इसने सौ से ज़्यादा इनकाउंटर किए हैं। अब जो है एनआईए को शक है कि ये जो फिरौती वाला केस किया गया था, ये जो आ, लग रहा था कि एंटीलिया केस में जो है फिरौती मांगने के लिए किया गया था मुकेश अंबानी से, तो एनआईए को अब शक है कि वो चीज़ पूरी तरह से गलत है, क्योंकि आज तक एनआईए को ये चीज़ कंफर्म नहीं हो पाया। एनआईए ये चीज़ बोल रही है कि आज तक हमें ये नहीं कंफर्म हो पाया कि आखिरकार क्यों जो है sachin vaze ने जो जुड़ी आ, वो सॉरी जो जेलेटिन स्टिक है वो अंबानी फैमिली के घर के बाहर में रखा था। आज तक उनको ये चीज़ नहीं कंफर्म हो पाया। तो अभी उनको शक है कि ये सिर्फ और सिर्फ मैनिपुलेट करने के लिए किया गया था। इनका सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद था, दो लोगों का इनकाउंटर करना, वो जो औरंगाबाद का। अभी काफ़ी दिनों से काफ़ी लफड़ा चल रहा है और औरंगाबाद में जो कार पाई गई थी जिसमें बताया गया था कि औरंगाबाद का वो कार थी और उसी में दो मुसलमान लड़कों का एनकाउंटर करना था और उनको टेररिस्ट बताना था। और उसके पीछे का एक रीज़न है, काफ़ी टाइम से औरंगाबाद का नाम चेंज करके उसको संभाजी महाराज का नाम पे रखा जाना था। मतलब कि जो औरंगाबाद है उसका नाम चेंज करना चाहते थे। काफ़ी बड़े-बड़े जो पॉलिटिशियन हैं वो नाम चेंज करना चाहते थे। तो हो सकता है अब एनआईए को ये भी शक है कि ये प्लानिंग सिर्फ और सिर्फ औरंगा औरंगाबाद का नाम जो है चेंज करने के लिए की गई थी, जिससे कि उसका नाम जो है ख़राब हो। पहले तो औरंगाबाद का नाम ख़राब हो, वहाँ पे टेररिस्ट वहाँ से मिलते हैं, दो लोगों का इनकाउंटर करने के बाद ये हो जाता और धीरे-धीरे जो ये प्लानिंग थी इनकी धीरे-धीरे कामयाब हो जाती और हो सकता है कि ये नाम चेंज करने के लिए इतना बड़ा कांड किया गया। क्योंकि अगर हम बात करें अनिल, सॉरी, मुकेश अंबानी की, तो मुकेश अंबानी वैसे भी फंड हर एक पार्टी को देते हैं, आपको पता होगा, चाहे वो कोई भी पार्टी हो, जब इलेक्शन का टाइम आता है तो मुकेश अंबानी की तरफ से फंड हर एक पार्टी को जाता है, ये सबको पता है। तो उनसे जो है ये लोग फिरौती मांगने के लिए इतना बड़ा कांड नहीं करेंगे, क्योंकि अगर शिवसेना को ही अगर उनसे कोई फंड मांगना होता तो वो डायरेक्ट मुकेश अंबानी से बात करते, ना कि इस तरह का बेवकूफ़ों वाली हरकतें करते जिससे कि वो फंस सकते थे, जिसकी, जिससे उनकी गवर्नमेंट भी गिर सकती है। तो अभी अभी जो सबसे बड़ी अपडेट आ रही है जिसमें मास्टरमाइंड बताया जा रहा है वो प्रदीप शर्मा को बताया जा रहा है। प्रदीप शर्मा जो कि शिवसेना का नेता है, उसको जो है बताया जा रहा है कि जेलेटिन स्टिक उसी ने ला के sachin vaze को दी। तो ये पूरा का पूरा गेम जो है अभी शिवसेना के आसपास ही घूम रहा है। जैसे कि अभी तक जो ये गेम था पूरी तरह से एनसीपी के नेताओं को फंसाने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन अगर आप अब देखें जो एनआईए को जो शक है उसमें बताया जा रहा है कि इसमें पूरी तरह से जो है शिवसेना के ही आसपास जो जिनका सबसे बड़ा कनेक्शन था शिवसेना के साथ में वही लोग इन्वॉल्व हैं और उन्हीं की तरफ से ये जो है कोशिश की जा रही है कि पूरे केस को भटकाने की। कहीं ना कहीं ये बात सच भी है, क्योंकि जितने भी लोगों ने अभी तक नाम लिया है वो एनसीपी के नेताओं को लिया है, चाहे parambir singh, parambir singh का बहुत अच्छा कनेक्शन है, आप सबको पता है parambir singh का कनेक्शन जो है वो शिवसेना के साथ में बहुत पहले से, स्टार्टिंग से ही बहुत अच्छा रहा है। चाहे वो सुशांत सिंह राजपूत केस में आप लोगों ने देखा होगा, चाहे दिशा सालियान केस में देखा होगा, चाहे जिस केस में अगर आपने देखा होगा तो parambir singh का जो कनेक्शन है वो शिवसेना के साथ में बहुत अच्छा दिखाया गया। और रही बात वो अनिल देशमुख के ऊपर उसने आरोप लगाया, अनिल देशमुख के अलावा जो है parambir singh ने किसी और का नाम नहीं लिया, यानी शिवसेना के किसी भी मंत्री या नेता का नाम नहीं लिया, लेकिन जब भी parambir singh ने नाम लिया तो सिर्फ और सिर्फ एनसीपी के नेता का। तो इससे ये कंफर्म हो जाता है कि कहीं ना कहीं ये बहुत ही बड़ा गेम खेला जा रहा था और वो जो फिरौती मांगने वाला प्लान था वो सिर्फ और सिर्फ एक बहाना था, इसमें पूरा का पूरा प्लानिंग इनकी कुछ और ही था। दो इनकाउंटर जो किया, किया जाने वाला था उसमें एनआईए को अभी तक एनआईए ने एक तो कार जब्त की जो कि औरंगाबाद की थी, उसका नंबर प्लेट जब्त किया, और साथ में ही सिक्सटी टू, बासठ बुलेट जिस, जिन बुलेट का यूज करके एनकाउंटर करने वाला था sachin vaze, वो सारे के सारे ए बुलेट जो है एनआईए ने जब्त किया है।
तो कहीं ना कहीं ये काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग है कि वो सारे के सारे बुलेट जो इनकी पहले से ही पूरी एक मास्टर प्लानिंग की गई थी, मतलब कि ऐसा नहीं था कि ये सडनली होने वाला है, उनकी पूरी प्लानिंग थी स्टार्टिंग से ही। लेकिन उनका जो प्लानिंग था मेन कि आखिरकार ये इनकाउंटर किस लिए करोगे, सबसे बड़ा चीज़ जो है एक रीज़न चाहिए था कि आखिरकार क्यों इनकाउंटर किया जाएगा। इसीलिए जो है उन्होंने मुकेश अंबानी के घर को चुना था, जिससे कि ज़्यादा बवाल ना मचे जब वो इनकाउंटर करे। लेकिन उनका जो है वही जो मामला था वही सबसे ज़्यादा बड़ा फ्लॉप तरीका था, जिसकी वजह से ये फंसते हुए नज़र आ रहा है। क्योंकि मुकेश अंबानी के कोई ऐसा होटल के मालिक तो है नहीं कि होटल के मालिक है उनसे पहुंचो फिरौती मांगो वो तुरंत फिरौती दे देंगे। उनका बहुत बड़ा नाम है मुकेश अंबानी का, और पूरे वो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट से कनेक्शन हो चाहे स्टेट गवर्नमेंट से, वो सबके साथ में उनका अच्छा कनेक्शन है। तो वो उनसे कोई भी इस तरह से फिरौती नहीं मांगेगा, ये आप सबको पता है। तो उनका पूरा ये जो फिरौती मांगने का जो प्लानिंग था वो कहीं ना कहीं से पूरी तरह से गलत है। यहाँ पे सीधा-सीधा प्लानिंग सिर्फ और सिर्फ की गई थी इनकाउंटर करने का, जो कि इस चीज़ में महारत हासिल है sachin vaze को भी, और वो जो आ, पहले से ही रिटायर्ड ऑफिसर है प्रदीप शर्मा, जो कि शिवसेना का बड़ा नेता भी कहा जाता है, तो उसका भी, उसने भी सौ से ज़्यादा इनकाउंटर किया है। तो इन सारे के सारे लोगों जो, जो इनकाउंटर में बहुत ज़्यादा इनको महारत हासिल है, उन्होंने वही काम किया था, वही करने की इन्होंने प्लानिंग की थी। और उसके बाद ये पूरा मामला जो है धीरे-धीरे चेंज हो गया और पूरी तरह से पलट गया। और अब जो है जब ये फंस चुके हैं तो ये किसी और मंत्री और किसी और नेताओं का नाम ले रहे हैं। और रही बात जो फिरौती मांगने की सौ करोड़ की वसूली को लेकर, तो वो जो है सीबीआई अपनी तरफ से छानबीन कर रही है, और उसमें अनिल देशमुख ने अगर ऐसा कुछ किया है तो अनिल देशमुख, जैसा कि मैक्सिमम चांसेस है कि फिरौती मांगने वाले कांड में अनिल देशमुख का हाथ है, जैसा कि अभी तक जो अपडेट मिल रही। अगर ये बात सच है तो अनिल देशमुख और अब जो है uddhav thackeray को भी कोई ज़्यादा टाइम तक बचा नहीं पाएगा, क्योंकि वन बाई वन करके जो है एविडेंस इनके खिलाफ भी मिलते हुए नज़र आ रहे हैं। आपका क्या ओपिनियन है? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।